मित्रों, ये घोर कल्यूग का समय है। इस विपरित काल में हरी भजन ही एक मात्र जरिया है, मोक्ष को पानी का। जो हरी का नाम लेगा, हरी उसे बचाने के लिए कल्यूग में भी भगवान के रूप में स्वयम प्रकट होंगे। इसी कड़ी में हम लेकर आये हैं कल्यूग की कुछ ऐसी गाथाएं, जिन्नोंने धर्म में हिंदूओं की आस्था को और ज्यादा प्रबल किया। तो चलिए, अब आज की कथा शुरू करते हैं। देश भर में भगवान महादेव के कई प्रसिद्ध मंदिर स्थापित हैं, जिन से जुड़ी कई रूचक कताएं भी सुनने को मिलती है। भोले भंडारी का ऐसा ही एक मंदिर बिहार के मधुबनी जिले के भवानी पूर गाउं में स्थिद्ध है, जो उगना महादेव व उग्रनात मंदिर के नाम से काफी प्रसिद्ध है। ऐसी लोक मान्यता है कि इस मंदिर में भगवान शिव ने स्वयम मैथिली भाषा के महाकवी विद्यापती के घर नौकरी की थी। महाकवी विद्यापती हिंदी साहित्य की भक्ती परपरा के प्रमुख कवियों में से एक हैं, जिने मैथिली के सर्वोपरी कवी के रूप में जाना जाता है। वे भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त हुआ करती थे। उन्होंने भगवान शिव पर अनेक अनेक गीतों की रचना की है। मान्यताओं के अनुसार, जगत व्यापी, भगवान शिव विद्यापती की भक्ती वर रचनाओं से बेहत प्रसन्न होकर स्वयम एक दिन वेश भूशा बदल कर उनके पास चले आए। उनके साथ रहने के लिए भगवान शिव विद्यापती के घर नौकर तक बनने के लिए तयार थे। उन्होंने अपना नाम उगना बताया था। दरसल कवी विद्यापती आर्थिक रूप से सबल नहीं थे। इसलिए उन्होंने उगना यानि भगवान शिव को नौकरी पर रखने से पहले मना कर दिया था मगर फिर शिवजी के कहने पर ही सर्फ दो वक्त के भोजन पर उन्हें रखने के लिए विद्यापती तैयार हो गए थे ऐसी कथा है जब एक दिन विद्यापती राजा के दर्भार में जा रहे थे तो तेज गर्मी वध्धूप से विद्यापती का गला सूखने लगा मगर आसपास जल नहीं था इस पर साथ चल रहे विद्यापती ने उगना यानि शिवजे से जल लाने के लिए कहा तब शिव ने थोड़ी दूर जाकर अपनी जटा खोली वो एक लोटा गंगा जल ले आए जल पीते ही विद्यापती को गंगा जल का स्वाद आया उन्होंने सोचा कि इस वन के बीच ये जल कहां से आया इसके बाद उन्हें संदे हुआ कि कहीं उगना स्वयम शिव तो नहीं उन्होंने शिव के चरण पकड़ लिये तो शिव को अपने वास्तविक स्वरूप में आना ही पड़ा इसके बाद शिव जी ने महा कवी विद्यापती के साथ रहने की इच्छा जताई और उन्हें बताया कि वो उगना बन कर ही साथ रहेंगे उनके वास्तविक रूप का किसी को भी पता न चलना चाहिए इस पर विद्यापती ने भगवान शिव की सारी बाते मान ली लेकिन एक दिन उगना द्वारा किसी गलती पर कवी की पत्नी शिव जी को चुलहे की जलती हुई लकडी से पीटने लग गई उसी समय विद्यापती वहां आ गए और उनके मुख से निकल गया कि ये तो साक्षाद भगवान शिव है और तुम इने मान रही हो मगर विद्यापती के मुख से जैसे ही ये बात निकली तो भगवान शिव अंतर ध्यान हो गए इसके बाद अपनी भूल पर पच्चताते हुए कवी विद्यापती वनों में शिव जी को खोजने लगे अपनी प्रियभक्त की ऐसी दशा देखकर भगवान उनके समक्ष प्रकट हुए और उन्हें समझाया कि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकता परन्तु उगना के रूप में जो तुम्हारे साथ रहा उसके प्रतिक चिन्ह के रूप में अब मैं शिवलिंग के रूप में तुम्हारे पास विराजमान रहूँगा। इसके बाद से ही उस स्थान पर स्वयम भू शिवलिंग प्रकट हो गया। इस समय जो आप मंदिर देखते हैं उसका निर्मान साल 1932 में हुआ है। इसके अलावा बताया जाता है कि 1934 के भुकंप में मंदिर को कोई भी नुकसान नहीं आया था। हलांकि आज मंदिर का परिसर काफी भव्य बना दिया गया है। अगर मौका लगे तो आप भी उगना महादेव मंदिर जाकर भगवान भुलिनात के दर्शन जरूर कीजेगा। आपको आज की ये कथा कैसी लगी? नीचे कॉमेंट्स में हमें अपने विचार अवश्य बताएं। मिलेंगे फिर एक नए आध्यात्मिक वीडियो के साथ किसी और दिन। फिलाल आज के लिए बस इतना ही। देजिए इजाज़त आपका बहुत बहुत शुक्रिया।